आज में आपको रौ पीनेट्स को कैसे बॉल किया जाता है वो बता रही हूं बहुत सिंपल मेथट है खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं और यह healthy भी होती है खाने के लिए बहुत है आजकल यह रौ हमें एवलीबल है महरास्त implications अछरब बहुत में इससे मिलती है लेकिन कहीं मिल सकती आप देख सकते हैं यह देखिए पहले हमने इसकी ट्विद्स निकालके इसको साथ कर लिया है अच्छे से और क्योंकि इस पर मिट्टी लगी रहती है तो इसकी हमने 2-3 टाइमस इसको वाटर में से वाश कर लिया है इसको ही हमें बॉइल करना है आप देख सकते हैं मैंने पैन गैस पर रख लिया है इसको मैं कुकर में बनाने वाली हुए प्रेशर कुकर में यह इजी बन जाएगा इजी ली देखिए बॉश करी हुई पीनट्स इसमें डाल देंगे काफी मिट्टी इसके अंदर रह जाती है और अच्छे सी पीनट्स डूप जाएं इतना हमें पानी डालना है आप देखिए अब ही मैं इसमें 2-3 स्पून सॉल्ट डालूंगी यह देखिए क्योंकि इस पे कवर किया हुआ है तो अंदर तक नमक जाएगा तो इसके लिए अ अब मैं इसको प्रेशर को करूंगी टू विसल लाने पर मैं इसको उतार लूंगे आप देख सकते हैं अब देख सकते हैं इसको बंद कर रही है और तो विसल आने पर हम इससे निकाल कर चक करेंगे कि देखिए अब इसमें फर्स्ट विसल आ चुकी है और सेकिंड विसल आने वाली है अब मैंने गैस को आफ कर दिया है और जैसी यह थंडा होगा इसका प्रेशर थोड़ा थंडा हो जाएगा हम इसको ओपन करके चेक करेंगे यह आप देख सकते हैं टू विसल के बाद हमने प्रेशर इसका निकाल दिया अब यह कोक हो गई है अच्छे से अब हम इसको आपको छील कर बताते हैं यह देखिए कितने अच्छे से इसके दाने निकल गए हैं यह आप देख सकते हैं पहले से लिग इस जनी करें निकाल कर रहा हैं कुझक गिरी खाने में रियली बहुत टेस्थी हैं अलका सबस्क्स आंदर तक पहँच गया हैं अब देख सकते हैं आप जरूब ट्राइक कीजिढ बहुत बहुत टेस्टी है यह बहुत अच्छा अगर आपको मेरी रसीपी पसंद आई है तो प्लीस लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू वेरी मुच